Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज 10 मई 2022 है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। हमारा फर्स्ट आर्टिकल Monkeypox के बारे में है। यूके की हेल्थ अथॉरिटीज ने भी एक केस को कंफर्म किया है। ये केस Monkeypox का है। काफी रेयर वायरल इन्फेक्शन है, आपको बहुत यूजुअली देखने को नहीं मिलेगा, बट कई दफा हो जाता है। देखने में स्मॉल पॉक्स जैसा दिखता है, जहां पर बॉडी पार्ट्स पे कुछ नॉट्स यानी कि गांठें उभरने लगती हैं। एक इंडिविजुअल जिसे ये बीमारी अभी डिटेक्ट की गई जिनमें, वो कुछ समय पहले नाइजीरिया से ट्रेवल करके यूके गए हैं। Monkeypox वायरस की बात करूं तो एक प्रकार का ऑर्थोपॉक्स वायरस है। ऑर्थोपॉक्स वायरस वायरस का एक जीनस है। इसी जीनस से बिलोंग करता है वेरियोला वायरस भी और वैसीनिया वायरस भी। वेरियोला वायरस के बारे में बात करूं तो जो स्मॉल पॉक्स की बीमारी होती है जिससे आप सभी लोग परिचित होंगे, वो इसी वेरियोला वायरस से होता है। और स्मॉल पॉक्स बीमारी को दूर करने के लिए जो वैक्सीन बनाई जाती है उसमें हम वैसीनिया वायरस का इस्तेमाल करते हैं। Monkeypox एक वायरल जोनेटिक डिसीज है। जोनेटिक का मतलब आप जानते हैं, जब कोई एक बीमारी किसी जानवर से किसी इंसान तक आ जाए तो उसे जोनेटिक डिसीज कहा जाता है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का जो एरिया है सेंट्रल या वेस्ट अफ्रीका का, वहां पर ये काफी ज्यादा प्रभावी बीमारी रहती है और अगर कोई व्यक्ति वहां से ट्रेवल करके दुनिया के किसी अन्य हिस्से में जाता है तो ये बीमारी वहां भी चली जाती है। 1958 में फॉर द फर्स्ट टाइम इसको डिस्कवर किया गया मॉन्कीज की कुछ कॉलोनीज में, जिन्हें रिसर्च के लिए रखा गया था, and that is the reason कि इसे नाम दिया गया Monkeypox. Monkeypox जो है इसमें सिम्टम्स के तौर पे आपको दिखेंगे फीवर, रैशेस और स्वेलन लिम्फ नोड्स, शरीर के कुछ हिस्सों पे कुछ गांठें। लिम्फ नोड्स, वैसे तो ये बीमारी स्मॉल पॉक्स जैसी ही होती है, लेकिन स्मॉल पॉक्स में नोड्स नहीं उभरते बॉडी पार्ट्स पे, लेकिन Monkeypox में उभरते हैं। यूजुअली ये जानवरों से इंसानों में आ जाता है। जानवरों में रॉडेंट्स और प्राइमेट्स शामिल होते हैं, लेकिन ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन भी होता है। ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन की जानकारी फॉर द फर्स्ट टाइम हमें 1970 में लगती है, that too from DRC, Democratic Republic of Congo. Incubation period 7 से 14 दिनों का होता है, मतलब 7 से 14 दिनों में ये बीमारी अपने सिम्टम्स दिखा देती है। कई दफा ये पहले भी हो जाता है, मतलब ये पीरियड 5 से 21 दिनों का भी हो सकता है। ट्रांसमिशन की ट्रीटमेंट की हम बेसिकली बात कर रहे हैं। स्मॉल पॉक्स बीमारी जो है इसे 1980 के दौरान दुनिया भर से इरेडिकेटेड डिक्लेयर कर दिया गया। स्मॉल पॉक्स बीमारी को इरेडिकेट करने के लिए जो वैक्सीन इस्तेमाल की गई that was vaccinia vaccine. मैं आपको बता दूं कि यही वैक्सीन Monkeypox में भी वर्क करती है और इसे भी क्योर या फिर इससे बचाव में सहायता देती है। यहां पर देखिए 2014 में यह प्रश्न पूछा गया था, आपको कुछ डिसीजेस कंसीडर करनी थी, डिप्थीरिया, चिकन पॉक्स और स्मॉल पॉक्स। पूछा गया था कि इंडिया में किसे इरेडिकेट किया जा चुका है। सही जवाब था बी, यानी कि 3 ओनली। स्मॉल पॉक्स को इरेडिकेट किया जा चुका है, चिकन पॉक्स और डिप्थीरिया की प्रॉब्लम तो अभी भी है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल Rabindra nath Tagore जी के बारे में है। Nobel award winner Rabindranath Tagore ji की बर्थ एनिवर्सरी को भी हाल ही में ऑब्जर्व किया गया and that is the reason कि वो न्यूज में आए। फंडामेंटल्स जानते हैं बिकॉज कई बार कन्वेंशनल क्वेश्चंस पर्सनालिटीज पर पूछ लिए जाते हैं। यूपीएससी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है ये। 7 मई 1861 को इनका जन्म हुआ था। देवेंद्रनाथ टैगोर इनके पिताजी थे और शारदा देवी इनकी माता। कोलकाता में इनका जन्म हुआ था। लोग इन्हें प्यार से या फिर पॉपुलरली गुरुदेव ये कह के पुकारा करते थे। इन्हें एक writer, poet, play writer, philosopher, aesthetician, music composer, choreographer और पेंटर के रूप में याद किया जाता है। यू कैन अंडरस्टैंड कि बहुत ही वर्सटाइल पर्सनैलिटी थे with a lot of talent. Kalidas ji की जो क्लासिकल पोएट्री थी उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और उन्हीं से प्रभावित होकर इन्होंने अपनी पोएट्री का कलेक्शन भी तैयार करना शुरू कर दिया। महज 16 वर्ष की आयु में इन्होंने अपना पहला कलेक्शन रिलीज कर दिया था एक पेन नेम से। वो नाम था भानु सिंह। ये अपना नाम नहीं लिखते थे, इसी नाम से अपनी पोएट्रीज रिलीज करते थे। इनके कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क हैं और आपसे सीधा सीधा पूछ लिया जाता है, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Gitanjali. You could be asked Gitanjali किसका है, और आपको पता होना चाहिए Rabindra nath Tagore. इसके अलावा घरे बैरे, गोरा, मानसी, बालक, सोनार तोरी, ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट इनके वर्क्स हैं। एक बहुत ही फेमस सॉन्ग है एकला चलो रे, आपने सुना जरूर होगा, ये Rabindra nath Tagore जी का है। इन्होंने इंडिया और बांग्लादेश दोनों ही देशों का नेशनल एंथम लिखा है। बांग्लार माटी बांग्लार जौल, यानी कि soil of Banglar and Bengal and water of Bengal. जब बंगाल का पार्टीशन किया गया 1905 में, तो जो पार्टीशन वाला पार्ट था उनके बीच में जो बंगाली पॉपुलेशन थी उनको यूनाइट करने के लिए Rabindra nath Tagore जी ने ये गीत लिखा था, बंगलार माटी बंगलार जौल। इन्होंने आमार सोनार बांग्ला भी लिखा, जिसके माध्यम से जो बंगाल का पूरा रीजन था उसमें नेशनलिज्म की फीलिंग को इग्नाइट किया गया। बेसिकली फ्रीडम स्ट्रगल में इनके रोल की बात करते हैं। इन्होंने राखी उत्सव शुरू किया, that was to create communal harmony. Hindu और मुस्लिम्स आपस में राखी बांधते हैं, यानी कि कलरफुल थ्रेड्स, जो इस बात को इंश्योर करता है कि वो एक ही हैं। इन्होंने ब्रिटिशर्स के इंपीरियलिज्म का विरोध किया, लेकिन ये गांधी जी के नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट से पूरी तरीके से कभी सहमत नहीं थे। इन्हें नहीं लगता था कि तरीका बहुत ही ज्यादा प्रभावी है। इनफैक्ट इनका ये मानना था कि हमारी सोसाइटी में बहुत तरीके की दिक्कतें हैं, सो इट्स ए सिकनेस और डिसीज, और जो ब्रिटिशर्स का रूल है ये तो उसका सिम्टम मात्र है, क्योंकि ये प्रॉब्लम्स हैं, दैट्स वाई वो यहाँ पे रूल कर पा रहे हैं। ब्रिटिशर्स ने इनको नाइटहुड की उपाधि दी हुई थी। लॉर्ड हार्डिंग ने 1915 में इन्हें ये उपाधि दी थी, लेकिन जब अमृतसर मैसेकर होता है उसके बाद इन्होंने इस उपाधि का डिनाउंस कर दिया, उसे छोड़ दिया, क्योंकि उसमें अनआर्म्ड सिविलियंस को जलियांवाला बाग मैसेकर में मार दिया गया था। 1913 में इन्हें नोबेल प्राइज दिया गया लिटरेचर में, जो इनका बहुत ही प्रोमिनेंट नॉवेल है गीतांजलि, इसके बारे में आपको पता ही होना चाहिए। 2021 का देखिए प्रश्न है, मंडनपल्ले आंध्र प्रदेश की लोकेशन है, इसके संबंध में कौन सा स्टेटमेंट सही है? सी इसका करेक्ट आंसर था। यहीं पर Rabindra nath Tagore जी ने जो नेशनल एंथम है उसे बंगाली से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। So that is the location. कुछ कई बार बहुत ही मिनट डिटेल्स पे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं जो आपके लिए मुश्किल हो जाते हैं। ठीक है, हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो Rakhigarhi के बारे में है। Rakhigarhi बेसिकली न्यूज में है, हड़प्पन साइट है, आप लोग जानते होंगे। यहां से अभी हाल ही में दो स्केलेटन्स के, ह्यूमन स्केलेटन के डीएनए सैंपल्स कलेक्ट किए गए हैं। यहाँ पे वर्ड इस्तेमाल किया गया है नेक्रोपोलिस। नेक्रोपोलिस बेसिकली जो बड़े बरियल ग्राउंड्स होते हैं उन्हें ही नेक्रोपोलिस कहा जाता है, सिमेंट्रीज को कहा जाता है नेक्रोपोलिस। तो ऐसे शब्द आ जाए तो परेशान मत होइएगा, मतलब बरियल ग्राउंड या फिर सिमेंट्रीज को ही नेक्रोपोलिस कहा जाता है। हरियाणा में ये लोकेशन है और इसके बाद हम स्केलेटन्स के जो भी रिमेन्स हैं उनका साइंटिफिक एग्जामिनेशन करेंगे। इसके जरिए हो सकता है कि वहां की जो एंसेस्ट्री है, फूड हैबिट्स हैं, उनके बारे में हमें जानकारी मिल जाए। आपको पता होगा कि Rakhigarhi वर्तमान में सबसे बड़ी हड़प्पन साइट भी है, हरियाणा में है। अमरेंद्र नाथ जी ने, जो कि डायरेक्टर हुआ करते थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, उन्होंने 1997 में यहाँ पर एक्सकेवेशंस किए और उसके बाद से ही जो आर्कियोलॉजिस्ट थे वो इस साइट को लेकर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड रहे। 5000 साल पुराना ये साइट एक कंटिन्यूअन, कंटिन्यूएशन में है, मतलब यहाँ पर सिटीज बनी रही। कुछ तो हमें हवेलीज भी मिली हैं जो कुछ सौ साल पुरानी ही हैं और बाकी पूरी साइट तो 5000 साल पुरानी है। सरस्वती नदी का जो प्लेन है उसमें लोकेटेड है और जो घग्गर नदी है उससे 27 किलोमीटर की दूरी पर है। Rakhigarhi 5 आइकॉनिक साइट्स में भी शामिल है जिनको डिक्लेयर किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा 2020-21 में, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन से बिलोंग करते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल Snow leopard के बारे में है। हाल ही में Snow leopard कंजर्वेशनिस्ट जिनका नाम चारुदत्त मिश्रा है, उन्हें वाइटली गोल्ड अवार्ड दिया गया, जो भी उनका कंट्रीब्यूशन रहा स्नो लेपर्ड्स को लेकर उसके लिए। साइंटिफिक नेम है पैंथेरा यून्सिया। कोल्ड हाई माउंटेन्स में रहना पसंद करते हैं। 12 कंट्रीज में बेसिकली आपको मिलेंगे, China, Bhutan, Nepal, India, Pakistan, Afghanistan, Russia और मंगोलिया। चाइना में इनकी आपको सबसे ज्यादा पॉपुलेशन मिल जाएगी। इंडिया में कई सारे राज्यों में मिलेंगे आपको, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। कार्निवोर होते हैं, मतलब मांसाहारी होते हैं। ब्लू शीप का शिकार करते हैं, जो अर्गली वाइल्ड शीप है, इबेक्स है, मरमोट जो कि एक प्रकार की गिलहरी होती है, पिकास और हेयर्स पर भी ये शिकार करते हैं। दुनिया के मोस्ट इल्यूसिव कैट्स में से एक है। इल्यूसिव का मतलब ये होता है कि दिखते नहीं है जल्दी, बड़े शर्मीले होते हैं और चूंकि बर्फ में रहते हैं, इस तरीके से रहते हैं कि आप इन्हें देख नहीं पाएंगे, बड़ी मुश्किल से आपको ये दिखेंगे। हाई एलिवेशन वाले हैबिटेट में रहना पसंद करते हैं। इनके शरीर पर आपको व्हाइट ग्रे कोट्स मिलेंगे, यानी कि बाल मिलेंगे, जिसपे लार्ज ब्लैक स्पॉट्स भी मिल जाएंगे। पूरा शरीर फर से कवर्ड होता है। इनकी जो पूंछ होती है ये इनको बैलेंस करने में हेल्प करती है। चूंकि ये माउंटेनियस एरिया में रहते हैं तो टफ टेरेन में इन्हें जाना होता है, तो बैलेंस ज़रूरी है। और इसके अलावा जब वो सो रहे होते हैं तो उससे वो अपनी बॉडी को भी कवर करते हैं। शाई होते हैं, मुश्किल से जंगल में देखे जाते हैं, मैं आपको बता चुका हूं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है, वल्नरेबल साइट्स के अपेंडिक्स 1 में और Indian wildlife protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल CAPF punarvaas के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने इसके संबंध में अभी हाल ही में एक पोर्टल भी तैयार किया है, welfare and rehabilitation board WARB। अब आपको लग रहा होगा कि CAPF के लोगों का किस बात का पुनर्वास करेंगे। देखिए, CAPF के जो सोल्जर्स होते हैं वो एक टाइम के बाद रिटायर हो जाते हैं। रिटायरमेंट के बाद भी वो चाहते हैं कि वो खाली ना बैठे। जिस व्यक्ति ने पूरी लाइफ काम किया हो या एक सर्टेन टाइम तक काम किया हो, वो खाली नहीं बैठना चाहता। दो बेसिक रीजन होते हैं, एक तो खाली बैठने की आदत नहीं होती और दूसरा कुछ सोर्स ऑफ इनकम बनी रहे, ये भी जरूरी होता है। तो वो प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसीज में जॉब अवेल कर सकते हैं, क्योंकि उनके पास एक्सपीरियंस है और वो एक्टिवली सर्व कर चुके हैं, तो वो अच्छी सर्विस दे सकते हैं। तो इस पोर्टल के माध्यम से जो रिटायर्ड पर्सनल हैं उन्हें री एम्प्लॉयमेंट मिल पाएगा और वो अपनी एक्सपर्टीज का इस्तेमाल कर पाएंगे, जो भी उनके लिए लोकेशन प्रेफर्ड है या फिर कंफर्टेबल है उसमें। हमारा next article state of world's bird report के बारे में है। इस रिपोर्ट का भी एनुअल रिव्यू अभी हाल ही में आया है। ये एक पीयर रिव्यू जर्नल में आता है, जर्नल में आता है। बर्ड लाइफ इंटरनेशनल का फ्लैगशिप साइंस पब्लिकेशन है ये, जहां पर इस पूरी रिपोर्ट को पब्लिश किया जाता है। हम बर्ड्स की कंडीशन को ओवरसी करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार से उनकी पॉपुलेशन में या स्ट्रेस सिचुएशन में बदलाव आ रहा है। क्या निकल के आया 2022 की रिपोर्ट में, 48% बर्ड्स दुनिया भर में पॉपुलेशन डिक्लाइन देख रहे हैं, उनकी संख्या में गिरावट आ रही है। और भारत में तो 80% स्पीसीज अपने नंबर्स में कमी दर्ज कर रही हैं और 50% तो स्ट्रांगली नीचे जा रहे हैं, जहां पर ध्यान देने की आवश्यकता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल Mplads के बारे में है। Mplads फुल फॉर्म है member of parliament local area development scheme. जहां एक और डिमांड चल रही है कि इसमें फंड्स को इंक्रीज किया जाए, वहीं दूसरी ओर यूनियन फाइनेंस मिनिस्ट्री ने इसके ऑपोजिट कुछ रूल्स बना दिए हैं। Mplads में जो फंड आता है, जैसे 5 करोड़ का फंड मिलता है, ढाई ढाई करोड़ के दो इंस्टॉलमेंट में, अब वो बैंक में रहता है, तो जब वो बैंक में रहता है तो उस पर ब्याज भी मिलता है। पहले उस ब्याज का इस्तेमाल भी किया जाता था डेवलपमेंटल पर्पज से, लेकिन अभी नए रूल्स के अकॉर्डिंग जो ब्याज उस अमाउंट में मिलेगा, जब तक वो अमाउंट बैंक में जमा है, उस ब्याज को कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में जमा करना होगा। मतलब जो 5 करोड़ मिला है सिर्फ वही खर्च किया जाएगा, ब्याज खर्च नहीं किया जाएगा। अब इस पर तो आपत्ति हो जाएगी जो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनको। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, दिसंबर 1993 में शुरू की गई थी, ताकि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के पास एक फंड हो जिसका इस्तेमाल वो लोकल एरिया में कोई ड्यूरेबल कम्युनिटी एसेट डेवलप करने को कर सकते हो, जैसे drinking water, public primary education, public health, sanitation, road, कुछ उनके हाथ में भी हो कि अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में अगर कुछ डेवलपमेंट वो करना चाहते हैं तो उनके पास फंड्स हों और वो कर पाएं। नोडल मिनिस्ट्री होती है इसके लिए ministry of statistics and programme implementation. MP जो Mplads है वो कैसे इंप्लीमेंट होता है?
जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, कौन सा काम होना है वो उसे रिकमेंड करते हैं नोडल डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी को। नोडल डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी के पास जब रिकमेंडेशन आ जाती है कि भाई इस एरिया में ये काम किया जाना है, तो फिर वो एलिजिबल वर्क जो भी उनको अलोकेट किया गया है उसको एग्जीक्यूट करने की जिम्मेदारी उनके पास आ जाती है। कितना पैसा लगेगा, कितना काम कहाँ होना है। इसमें 5 करोड़ का फंड आता है जो नॉन लैप्सेबल होता है और ये ढाई ढाई करोड़ के 2 इंस्टॉलमेंट में दिया जाता है। जो लोकसभा के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं वो तो खर्चा अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में करेंगे, राज्यसभा के एमपी उस राज्य में खर्च करेंगे किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जहां से वो चुनकर आए हैं, और जो नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं वो तो कहीं भी पूरे देश में इस पैसे का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल dal lake के बारे में है। dal lake में पॉल्यूशन काफी तेजी से बढ़ रहा है। एक इनिशिएटिव लिया गया है ताकि dal lake में पॉल्यूशन को कम कर सकें, उसे रिजुविनेट कर सकें, और इस इनिशिएटिव का नाम है अथवास। इसे अभी हाल ही में जो वहां के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा, उन्होंने लॉन्च किया। अथवास एक बहुत ही यूनिक पार्टनरशिप है सिटीजन्स और अथॉरिटीज के बीच में। हम एक कोलैबोरेशन स्टैब्लिश करेंगे, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन के बेसिस पे हम dal lake को बेहतर बनाएंगे। इसमें हम करेंगे डी वीडिंग, जो वीड्स घास खरपतवार उगाती है हम उसे वहां से निकालेंगे। इसके अलावा ड्रेजिंग, जो तलछटी पे बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, गड़बड़िया या फिर जो कचरा वगैरह आ जाता है, सेडिमेंटेशन हो जाता है, हम उसको निकालेंगे ताकि वो क्लीन रहे। dal lake के बारे में बात करें, इसे जम्मू एंड कश्मीर की समर कैपिटल के रूप में जाना जाता था। इसे jewel in the crown of Kashmir या श्रीनगर जेवल, इन टाइटल्स के नाम से भी एक्नॉलेज किया जाता है। लेक इंपॉर्टेंट सोर्स है कमर्शियल ऑपरेशंस की, जिसमें फिशिंग और वाटर प्लांट हार्वेस्टिंग शामिल है। कई तरीके के प्लांट्स भी यहाँ पे हार्वेस्ट कर लिए जाते हैं। जो जबरवान माउंटेन वैली है वहीं पर लोकेटेड है। बेसिकली जो शंकराचार्य हिल्स हैं उसके फुट हिल्स में आपको ये मिलेगा। यहाँ पर कुछ फ्लोटिंग गार्डन्स भी आपको मिलेंगे जिन्हें कश्मीरी लोग राड नाम से पुकारते हैं। यहीं पर आपको लोटस यानी कि कमल का फूल भी जुलाई और अगस्त महीने में खिला हुआ दिख जाएगा। रिवीजन करेंगे अब। Rabindra nath Tagore, इन्होंने आमार सोनार बांग्ला लिखा, that's true. Rakhigarhi western UP बिल्कुल गलत है। हरियाणा। Mplads मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के तहत गलत है। Ministry of statistics and programme implementation इसकी नोडल मिनिस्ट्री है, तो ये भी गलत हो गया। dal lake राजस्थान शुद्ध रूप से गलत है। कश्मीर अभी हमने देखा। सो, आज का सेशन यहाँ पे समाप्त हो रहा है। PDF आपको मिल जाएगी ONLYIAS के TELEGRAM Channel पे, वहां पे जाइए, चैनल को ज्वाइन करिएगा, PDF को डाउनलोड करके रिवीजन करना मत भूलिएगा। That's all for now, thank you very much.